हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हमारे पास आ चुका है Infinix Note thirty five G, जो कि out of the box X O S thirteen और Android thirteen के साथ आता है। ये फोन अपनी प्राइस के लिए बहुत ही अच्छा फोन है और बहुत सारे फीचर्स के साथ भरा हुआ है। आज इस वीडियो में ऐसे ही चालीस से ज्यादा अमेजिंग फीचर्स आपको बताऊंगा, तो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो मैं बात करना चाहूंगा यू आई की। इन्फिनिक्स का जो यू आई है एक्सओएस थर्टीन वो काफी इंप्रूव हो चुका है। अगर आप यहाँ पर कंट्रोल सेंटर देखेंगे तो काफी क्लीन लुक के साथ आता है। इवन अगर आप सेटिंग्स में चल जाएंगे या फिर ऐप ड्रॉअर देखेंगे, हर जगह आपको काफी क्लीन लुक देखने के लिए मिलता है। इस फोन में दोस्तों आपको कुछ लाइव वॉलपेपर्स का सपोर्ट भी दिया गया है। होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके अगर आप वॉलपेपर्स में जाएंगे तो ये वाला ऑप्शन आपको प्रेस करना है और यहाँ पर आपको तीन लाइव वॉलपेपर्स मिल जाएंगे। ये जो है वो टच वाला वॉलपेपर है, मतलब जहां पर भी आप टच करेंगे इस तरीके से ये लाइव तरीके से काम करता है, और ये नॉर्मल लाइव वॉलपेपर है जो अपने आप से काम करता रहेगा। इस फोन में इन्फिनिक्स का अपना डायलर आपको दिया गया है, तो इस फोन में कॉल रिकॉर्डिंग आप कर सकते हैं बिना किसी अनाउंसमेंट के। सेटिंग्स में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर ऑटो रिकॉर्ड कॉल्स का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, तो ऑटोमेटिकली रिकॉर्डिंग आप एनेबल कर सकते हैं। इस फोन में डायलर के अंदर फिंगरप्रिंट सेंसर के कुछ फंक्शंस आपको दिए गए हैं। सेटिंग्स में अगर आप एडवांस सेटिंग्स में जाते हैं तो आप कॉल्स को आंसर कर सकते हैं फिंगरप्रिंट की मदद से। आपको जब भी कॉल आ रही है आपको बस फिंगरप्रिंट सेंसर को टच कर देना है और कॉल जो है वो आंसर हो जाएगी। ऐसे ही कॉल्स को रिकॉर्ड करने के लिए भी आप फिंगरप्रिंट सेंसर का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर डायलर के अंदर जो सबसे बढ़िया जेस्चर आपको दिया गया है वो है आंसर कॉल्स विद जेस्चर का। आप इस फोन में कॉल्स को आंसर या रिजेक्ट जेस्चर के साथ भी कर सकते हैं। आप बस इस फीचर को एनेबल कर दीजिए, उसके बाद जब भी आपको कोई कॉल आ रहा है अगर आपको उसको एक्सेप्ट करना है तो इस तरीके का जेस्चर आपको फोन के सामने करना है। अगर आपको कॉल को रिजेक्ट करना है तो कुछ इस तरीके का जेस्चर आप अपने फोन के सामने कर सकते हैं। ये फोन में दोस्तों जो भी एप्लीकेशंस को आप ज्यादा यूज करते हैं उसको फोन अपने आप से एक फोल्डर के अंदर डाल देता है। उसको एनेबल करने के लिए आपको होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके सेटिंग्स में जाना है और desktop folder of frequently used applications को एनेबल कर देना है। इसके बाद ये आपके पास एक फोल्डर मिल जाएगा, जो भी एप्लीकेशंस आप रिसेंटली यूज करेंगे वो ऑटोमेटिकली इसके अंदर आती रहेंगी। और होम स्क्रीन पे फोल्डर्स के रिलेटेड एक और फीचर जो मुझे बहुत अच्छा लगा, इस फोन में आप फोल्डर्स को एनलार्ज कर सकते हैं। जो भी फोल्डर आपने क्रिएट किया है उसके ऊपर लॉन्ग टैप कीजिए, यहाँ पर एनलार्ज के ऊपर टैप कर दीजिए और इस तरीके से आपका फोल्डर एक बड़े फोल्डर में कन्वर्ट हो जाता है। इसका फायदा ये होता है कि जो भी एप्लीकेशन आपको ओपन करना है डायरेक्टली आप यहाँ पर टैप कीजिए, उस फोल्डर के अंदर से डायरेक्टली आप एप्लीकेशंस को ओपन कर सकते हैं। अच्छा, इस फोन का सबसे खास फीचर जो है उसकी बात कर लेता हूं। इस फोन में आपको Bypass Charging का सपोर्ट मिलता है, एक ऐसा फीचर जो कि सिर्फ डेडिकेटेड गेमिंग फोन्स में आपको दिया जाता है। तो गेमिंग के टाइम अगर आपने फोन को चार्जिंग के साथ कनेक्ट किया है दोस्तों, तो आप इस गेमिंग साइड बार के अंदर से Bypass Charging के फीचर को एनेबल कर सकते हैं। इसको एनेबल करने के बाद फोन बेसिकली चार्ज होना बंद हो जाता है। जो भी पावर आप सप्लाई कर रहे हैं वो डायरेक्टली मदरबोर्ड तक जाता है और डायरेक्टली गेमिंग जो है उस पावर की मदद से आप कर पाते हैं ताकि बैटरी आपकी इन्वॉल्व ना हो और आपका फोन हीट ना हो, क्योंकि यूजुअली बैटरी हीट होती है उसकी वजह से आपके फोन की परफॉर्मेंस नीचे आ जाती है। और गेमिंग की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर बता दूं कि एक और बढ़िया फीचर आपको मैजिक बटन का भी दिया गया है। कोई भी गेम अगर आप प्ले कर रहे हैं तो आप वॉल्यूम प्लस या वॉल्यूम डाउन की को भी यूज करके कुछ एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं। यहां से बस आपको इसको एनेबल करना है, नेक्स्ट पर जाना है और इस बटन को प्लेस कर देना है जो भी फंक्शन आप वॉल्यूम कीज के साथ करना चाहते हैं। और इस फोन में एक और स्पेशल फीचर जो आपको दिया गया है वो है J B L sound का। इस फोन के जो डुअल स्पीकर्स हैं उसको J B L ने ट्यून किया है तो काफी अच्छा साउंड आउटपुट आपको मिल जाता है। और उसी के साथ अगर आप साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स में जाते हैं तो डी टी एस साउंड का भी ऑप्शन आपको दिया गया है। यहाँ पर भी आप J B L sound का लोगो देख पाएंगे और यहाँ पर आप अपना प्रीसेट सेट कर सकते हैं या फिर अगर आप इक्वलाइजर की मदद से साउंड को कस्टमाइज करना चाहते हैं वो ऑप्शन भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। इस फोन में दोस्तों आपको पी सी कनेक्शन का ऑप्शन भी दिया गया है। अगर आप अपने फोन को पी सी के साथ कनेक्ट करके यूज करना चाहते हैं, काफी सारे परमिशंस हैं जो आपको इसको देने पड़ेंगे। उसके बाद आप अपने फोन को पी सी के साथ कनेक्ट करके डायरेक्टली अपने फोन को पी सी से ही कंट्रोल कर पाएंगे। जैसे कि अगर आपको कुछ डाटा ट्रांसफर करना है या फिर कॉल्स या मैसेजेस पी सी के ऊपर देनी है या फिर फोन की स्क्रीन को मिरर करना है, एप्लीकेशंस यूज करनी है, काफी सारी चीजें आप डायरेक्टली पी सी के ऊपर से ही कर सकते हैं। इन्फिनिक्स के इस फोन का एक और फीचर जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा वो है फोर एक्स ट्रांसलेट का। अगर आप किसी भी लैंग्वेज को दूसरी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहते हैं और डायरेक्ट किसी वर्ड को नहीं, अगर आपके पास कोई स्क्रीनशॉट है, किसी सिलेक्टिव एरिया को सेलेक्ट करके आप उसको ट्रांसलेट करना चाहते हैं, या फिर अगर आपको कोई मैसेजेस आ रहे हैं उसको जल्दी जल्दी आप ट्रांसलेट करना चाहते हैं, इवन अगर आप किसी के साथ फेस टू फेस बातें कर रहे हैं तो आप ऑडियो को रिकॉर्ड करके वॉइस को ट्रांसलेट कर सकते हैं किसी दूसरी लैंग्वेज में। और आपको यहाँ पर इमेज ट्रांसलेशन का ऑप्शन भी मिल जाता है। अगर आपने कोई इमेज डाउनलोड किया है आसानी से ट्रांसलेशन जो है वो कर सकते हैं इस फीचर को यूज करके। फ्लोटिंग विंडोज का सपोर्ट भी आपको मिल जाता है। कोई भी एप्लीकेशन ओपन करके अगर आप रिसेंट्स में जाते हैं तो यहाँ पर ये ऑप्शन आपको मिलेगा, इसको आपको टैप कर देना है और किसी भी एप्लीकेशन को इस तरीके से आप फ्लोटिंग विंडोज में ओपन कर पाएंगे। इसको आप रिसाइज कर सकते हैं या फिर अगर आप बिल्कुल मिनिमाइज कर देंगे तो ये इस तरीके से यहाँ पर साइड में पड़ा रहेगा। और इस फोन में आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी दिया गया है। उसको एनेबल करने के लिए सेटिंग्स में डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर आप जा सकते हैं। यहाँ पर आपको रिफ्रेश रेट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप इसको वन ट्वेंटी, नाइंटी या सिक्सटी किसी भी ऑप्शन पे चूज कर सकते हैं। इवन आप ऑटो स्विच के ऊपर भी सेलेक्ट कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि फोन ऑटोमेटिकली स्विच करता रहे। एक और फीचर जो इन्फिनिक्स you आई का मुझे बहुत अच्छा लगता है, फ्रीजर मोड का सपोर्ट भी आपको इस फोन में मिल जाता है। अगर आप चाहते हैं कि बैकग्राउंड में कुछ एप्लीकेशंस आपका डाटा यूसेज ना करें, रैम यूसेज ना करें, तो कुछ एप्लीकेशंस को आप यहां से सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि फेसबुक है या फिर कोई मैसेंजर एप्लीकेशन है, उसको बस आप सेलेक्ट कीजिए, यहां पर प्लेस कर दीजिए। इस एप्लीकेशन को जैसे ही यूज करने के बाद आप मिनिमाइज करेंगे, फोन इस एप्लीकेशन को रैम में से किल कर देगा। इस फोन में रियर के साथ साथ आपको फ्रंट में भी एक फ्लैश दिया गया है। अगर आप कंट्रोल सेंटर में जाएंगे तो यहाँ पर फ्लैश के एज के ऊपर अगर आप टैप करेंगे तो आपको थ्री सिक्सटी डिग्री फ्लैश को एनेबल करने का ऑप्शन मिलता है, जिसको एनेबल करने के बाद आपकी रियर और फ्रंट दोनों फ्लैश एक साथ एनेबल हो जाती हैं, तो इसको भी आप यूज कर सकते हैं। वाईफाई टेथरिंग का सपोर्ट भी आपको मिल जाता है, मतलब कि जब आपका वाईफाई ऑन है, अगर आप हॉटस्पॉट को एनेबल करते हैं तो आपका वाईफाई बंद नहीं होता, बल्कि इस हॉटस्पॉट की मदद से आप अपने वाईफाई को आगे शेयर कर सकते हैं। तो एक तरीके से अपने फोन को एज ए वाईफाई एक्सटेंडर आप यूज कर सकते हैं। होम स्क्रीन के लिए बहुत सारे जेस्टर्स का सपोर्ट भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। होम स्क्रीन सेटिंग्स में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आपको जेस्टर्स का ऑप्शन मिल जाएगा। आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप फिंगर से जब स्लाइड अप या स्लाइड डाउन कर सकते हैं तो कौन सा एक्शन आपको परफॉर्म करना है। सिंगल फिंगर का एक्शन भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं, दो फिंगर्स का एक्शन भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं और इवन दो फिंगर से आप पिंच इन पिंच आउट भी कर सकते हैं, या फिर दो फिंगर से आप क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करके भी कुछ एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं। यहाँ पर ही अगर आप देखेंगे तो आपको हिडन एप्स का भी एक ऑप्शन मिलता है जो कि एक्स हाइड का ऑप्शन है। इसको अगर आप सेटअप कर लेंगे तो आप एप्लीकेशंस या किसी भी तरीके की फाइल को हाइड कर सकते हैं। अगर आप सेटिंग्स में जाएंगे तो इवन इसका आप पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, तो पासवर्ड प्रोटेक्शन प्लस हाइड दोनों चीजें इससे मिल जाती हैं। वैसे अगर आपको एप्लीकेशन को हाइड नहीं करना, सिर्फ लॉक करना है, तो ऐप लॉक का सपोर्ट भी इस फोन में दिया गया है। सेटिंग्स में अगर आप सिक्योरिटी में जाएंगे तो यहाँ पर आपको ऐप लॉक का ऑप्शन मिल जाएगा। इसको भी आपको सेटअप कर देना है। यहाँ पर आपको बस एप्लीकेशन को सेलेक्ट करना है और वो एप्लीकेशन लॉक हो जाएंगी। इसके अंदर आप इवन फेस अनलॉक या फिंगरप्रिंट सेंसर को भी यूज कर सकते हैं एप्लीकेशंस को अनलॉक करने के लिए। सेटिंग्स में अगर आप स्पेशल फंक्शन के अंदर जाते हैं, यहाँ पर भी बहुत सारे अच्छे फीचर्स हैं, जैसे कि मेम फ्यूजन का एक ऑप्शन है। अगर आप वर्चुअल रैम का फीचर यूज करना चाहते हैं, फिजिकल इस फोन में आठ जीबी रैम वेरिएंट आपको मिलता है और इस फोन में वर्चुअली भी आप आठ जीबी तक ही रैम को एक्सपेंड कर सकते हैं, तो टोटल सिक्सटीन जीबी तक रैम का एक्सपीरियंस आप इसमें ले सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पर आपको स्मार्ट पैनल का ऑप्शन मिल जाता है, साइड बार जिसको आप बोलते हैं। अगर आप किसी भी तरफ से स्वाइप करके होल्ड करते हैं तो ये आपका साइड बार ऑन हो जाता है। यहाँ पर आप काफी सारी ऐप्स या शॉर्टकट्स प्लेस कर सकते हैं। इवन यहाँ पर वर्चुअल वॉल्यूम स्लाइडर भी अगर आपको ऐड करना है वो भी यहाँ पर ऐड आप कर सकते हैं। यहाँ पर ही आपको सोशल टर्बो का ऑप्शन भी मिल जाएगा। स्पेशली ये फंक्शन व्हाट्सएप के लिए काम करता है। व्हाट्सएप में कॉल्स के अंदर अगर आप वॉइस चेंज करना चाहते हैं या फिर वीडियो कॉल कर रहे हैं तो वीडियो ब्यूटी मोड एनेबल करना चाहते हैं, वॉइस को रिकॉर्ड करना चाहते हैं, मैसेजेस के लिए पीक मोड आपको यूज करना है, मतलब मैसेज देखना है लेकिन उसको रीड नहीं करना, स्टिकर्स बनाना चाहते हैं व्हाट्सएप के लिए, काफी सारे फंक्शंस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। यहाँ पर ही आपको एक्स क्लोन का ऑप्शन भी मिल जाएगा। अगर आप डुअल एप्स का फीचर यूज करना चाहते हैं, सिर्फ सोशल मीडिया की एप्स के लिए ये फीचर सपोर्टेड है। अभी के लिए ज्यादा सोशल मीडिया एप्स मैंने इंस्टॉल नहीं की हैं, लेकिन किसी भी सोशल मीडिया ऐप के अंदर अगर आपको दो अकाउंट्स यूज करने हैं तो आप इसकी मदद से कर पाएंगे। उसी के साथ यहाँ पर आपको वीडियो असिस्टेंट का फीचर भी मिल जाता है। दोस्तों किसी भी एप्लीकेशन में अगर आप वीडियोस देख रहे हैं तो वीडियोस की क्वालिटी को एनहेंस कर देता है ये फीचर अगर आप इसको एनेबल रखते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस किस एप्लीकेशन में इस फीचर का सपोर्ट है। और यहाँ पर आपको और बहुत सारे एक्शन एंड जेस्टर्स का सपोर्ट मिल जाएगा, जैसे कि स्क्रीन ऑफ जेस्टर्स यहाँ पर आपको दिए गए हैं। स्क्रीन के ऊपर कुछ ड्रॉ करके आप किसी एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं या फिर कोई एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं। ऐसे ही म्यूजिक जेस्टर्स का ऑप्शन है, जब आपका स्क्रीन बंद है तो कुछ ड्रॉ करके आप म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। और भी काफी सारे मोशन जेस्टर्स यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। प्राइवेसी से रिलेटेड भी बहुत सारे अच्छे फीचर्स आपको दिए गए हैं। सेटिंग्स में प्राइवेसी के अंदर, प्राइवेसी प्रोटेक्शन के अंदर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको सिक्योर कीबोर्ड का ऑप्शन मिल जाता है। इसको अगर आप एनेबल करते हैं तो आप अपने कीबोर्ड का लेआउट चेंज कर सकते हैं, जैसे कि नमपैड जब भी आप यूज करते हैं उसका लेआउट चेंज हो जाएगा, या फिर स्टैंडर्ड कीबोर्ड जब आप यूज करते हैं तो उसको काफी डार्क कर देता है फोन।
Basically anti peep keyboard enable कर देता है ताकि अगर आपके आसपास भी कोई है तो वो देख ना पाए कि आप क्या टाइप कर रहे हैं। उसी के साथ यहाँ पर पीक प्रूफ का फीचर भी दिया गया है जो कि अगेन सेम तरीके से काम करता है। अगर आप स्क्रीन के ऊपर कुछ हाइड करना चाहते हैं, आप चाहते हैं जो भी आपके आसपास लोग हैं वो देख ना पाए आपकी स्क्रीन को, तो इस तरीके से आप अपनी स्क्रीन को हाइड कर सकते हैं। जो भी सिलेक्टेड एरिया आपको हाइड करना है वो भी आप कर सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पर थेफ्ट अलर्ट का फीचर भी आपको दिया गया है। अगर आप किसी अनजान जगह के ऊपर फोन को चार्जिंग के ऊपर लगा रहे हैं तो बस आप इस थेफ्ट अलर्ट के फीचर को इनेबल कर दीजिए और जब भी चार्जिंग डिस्कनेक्ट होगा तब फोन के ऊपर एक अलार्म बजना शुरू हो जाएगा, तो आपको पता चल जाएगा कि किसी ने चार्जर को डिस्कनेक्ट किया है। और प्राइवेसी रिलेटेड एक और फीचर जो मुझे बहुत अच्छा लगता है, प्राइवेसी एनालिसिस के अंदर मोर के अंदर आपको सिक्योर कार्ड का ऑप्शन मिलता है। अगर आप चाहते हैं कि कोई एप्लीकेशन आपके कॉन्टैक्ट्स, कॉल लॉग्स, एस एम एस या कैलेंडर को रीड ना कर पाए तो आप फेक परमिशंस उस एप्लीकेशन को दे सकते हैं। जैसे कि व्हाट्सएप को अगर आप फेक कॉन्टैक्ट्स का परमिशन दे देंगे तो आपके कॉन्टैक्ट्स वो रीड नहीं कर पाएगा और उसको लगेगा कि फोन में कोई कॉन्टैक्ट सेव ही नहीं है, बल्कि आपने यहाँ पर सिक्योर कार्ड को यूज किया होगा। सेटिंग्स में सिम एंड नेटवर्क सेटिंग्स में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर इंटेलिजेंट नेटवर्क ऑप्टिमाइजेशन का भी ऑप्शन दिया गया है, जिसके अंदर आप स्मार्ट डुअल चैनल को एनेबल कर सकते हैं। बेसिकली अगर आप वाईफाई और मोबाइल डाटा दोनों को एक साथ यूज करना चाहते हैं ताकि आपको बेहतर नेटवर्क स्पीड मिले और स्टेबल नेटवर्क मिले, तो इस फीचर को आप यूज कर सकते हैं। सेटिंग्स में डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर नीचे आपको स्टेटस बार कस्टमाइजेशन का ऑप्शन भी दिया गया है। बाय डिफॉल्ट ही सब चीजें एनेबल्ड हैं, लेकिन इंटरनेट स्पीड, बैटरी परसेंटेज और नोटिफिकेशन आइकन्स आपको देखनी है या नहीं, वो चीजें आप यहां से कंट्रोल कर सकते हैं। उसी के साथ आपको इस फोन में स्क्रोलिंग स्क्रीनशॉट्स का सपोर्ट भी मिलता है। जब आप एक नॉर्मल स्क्रीनशॉट कैप्चर करते हैं तो ये वाले आइकन को आपको टैप करना है और आपका फोन जो है वो ऑटोमेटिकली स्क्रॉल करना शुरू कर देगा। आप मैनुअली भी स्क्रॉल कर सकते हैं और डन के ऊपर अगर आप टैप करेंगे तो पूरी की पूरी स्क्रीन आपकी एक ही स्क्रीनशॉट में कैप्चर हो जाएगी। चलिए दोस्तों, कैमरा के भी कुछ इंटरेस्टिंग फीचर्स आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि इस फोन में वीडियो पोर्ट्रेट मोड का सपोर्ट आपको दिया गया है। Both front and rear cameras में वीडियो के अंदर अगर आपको बैकग्राउंड ब्लर ऐड करना है तो ये बटन को आप यहां से प्रेस कर सकते हैं। उसी के साथ फिल्म मोड में अगर आप देखेंगे तो काफी सारे क्रिएटिव मोड्स आपको दिए गए हैं। अगर आप क्रिएटिव शॉर्ट वीडियोस बनाना चाहते हैं तो आप इन मोड्स को यूज कर सकते हैं। आपको बस कुछ पार्ट्स रिकॉर्ड करने हैं और फोन ऑटोमेटिकली उसको एडिट करके इस तरीके से कन्वर्ट कर देगा। नाइट मोड अगर आप इस फोन में यूज करते हैं तो सुपर नाइट मोड आपको दिया गया है, जिसके अंदर बहुत अच्छे कलर फिल्टर्स हैं। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो black, gold, green, orange, ice blue ऐसे बहुत सारे कलर फिल्टर्स आपको दिए गए हैं जो कि रात में अगर आप लाइट्स को कैप्चर करने के लिए यूज करते हैं तो बहुत अच्छे लगते हैं। मोर मोड्स में अगर आप देखेंगे तो आपको डुअल व्यू वीडियो का ऑप्शन भी दिया गया है। अगर आपको फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा दोनों को एक साथ यूज करके वीडियोस कैप्चर करना है तो वो आप कर सकते हैं। उसी के साथ स्लो मोशन वीडियोस का सपोर्ट भी आपको मिल जाएगा। सिर्फ रियर कैमरा में स्लो मोशन वीडियोस आप कैप्चर कर सकते हैं और रेजोल्यूशन वगैरह आप कुछ भी यहाँ पर चेंज नहीं कर सकते हैं। कैमरा के अंदर एक बहुत ही बढ़िया मोड जो मुझे लगता है वो है स्काई शॉप का। स्पेशली इस फोन में वो काफी अच्छे से काम भी करता है।
अगर आप स्काई को रिप्लेस करना चाहते हैं तो बस आप इस फोन में एक फोटो कैप्चर कीजिए, फोन ऑटोमेटिकली उस फोटो में से स्काई को डिटेक्ट करके स्काई को रिप्लेस कर देगा। और स्काई को रिप्लेस करने के भी यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। और ये फोन सिर्फ बैकग्राउंड को रिप्लेस नहीं करता बल्कि जो आगे सब्जेक्ट है उसके ऊपर भी थोड़ा इफेक्ट अप्लाई कर देता है ताकि फोटो जो है वो और ज्यादा नेचुरल लगे। उसी के साथ और भी काफी सारे कैमरा मोड्स आपको यहाँ पर दिए गए हैं दोस्तों, जैसे कि ब्यूटी मोड अगर आपको यूज करना है, प्रो मोड अगर आपको यूज करना है, या फिर डॉक्यूमेंट्स का मोड है, पैनोरामा मोड है, वो सब भी आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में यही था। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं अगर आप ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।